तो गाइस देखो close range में तो सभी लोगों को गॉड बनना रहता है, सभी लोग चाहते हैं कि वो close range में ना बंदे ऐसे नॉक करे ना भाई, मतलब मजा सा आ जाए। एंड इसी वजह से वो काफी ज्यादा प्रैक्टिस करते हैं, मस्त एकदम ड्रिल्स प्रैक्टिस करते हैं, रोज ट्रेनिंग ग्राउंड जाते हैं, टीडीएम खेलते हैं। लेकिन गाइस ये सारी चीजें तो तुम कर रहे हो, लेकिन क्या तुम्हें पता है कि close range में सबसे बढ़िया वेपन तुम्हारे लिए क्या रहने वाला है? देखो गाइस वेपन है ना सारे बढ़िया होते हैं, लेकिन तुम्हारे लिए कौन सी बढ़िया वेपन रहने वाली है, तुम्हें एकेएम ज्यादा चलानी चाहिए, यूएमपी ज्यादा चलानी चाहिए, तुम कैसे टाइप के प्लेयर हो, तो उन्हीं सारी चीजों पे हम बात करेंगे। close range के टॉप फाइव वेपन्स मैं तुम्हें यहाँ पे बताने वाला हूँ। गाइस यार देखो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो वो कर लेना, क्योंकि यहाँ पे ऐसी गेम प्ले वाली एंड टिप्स & ट्रिक्स वाली वीडियोस में डालते रहता हूँ। एंड लाइक कर देना भाई वीडियो को, एट थाउजेंड लाइक्स का टारगेट है, देखते तुम लोग कंप्लीट करवा पाते हो या फिर नहीं। तो शुरू करते वीडियो को without wasting any more time, let's get started. तो गाइस बात करें अगर फिफ्थ वेपन की, जो कि हमारा सबसे पहला वेपन रहने वाला है, वो यहाँ पे रहने वाला है पीपी बाइजन। अब ये गन है ना भाई, ये बहुत ज़्यादा अच्छी रहती है close range में, तुम सभी को पता होगा कि कितनी ज़्यादा इसमें गोली आती है। एंड इसका जो डैमेज है ना वो भी ठीक ठाक रहता है। डैमेज वगैरह है ना मैं तुम्हें यहाँ पे स्क्रीन पे दिखा दूंगा कहीं पे, ताकि तुम्हें पता चल जाए। तो भाई डैमेज भी इसका ठीक ठाक रहता है। अब ये गन मैं किन लोगों को रिकमेंड करूंगा वो मैं तुम्हें बता देता हूँ, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो मेन है ना इस वीडियो का पॉइंट वो यही रहने वाला है कि तुम्हारे लिए कौन सी गन बेस्ट रहेगी close range में। तो अगर गाइस देखो तुम्हारा है ना थोड़ा सा एम इतना ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है, तुम बंदे को गोली है ना मुश्किल से कनेक्ट कर पाते हो, तो ऐसी जो गन्स है ना जिसमें ज़्यादा बुलेट्स होती है वो तुम्हारे लिए ज़्यादा बेटर रहेंगी, क्योंकि तुम्हें चाहिए ज़्यादा गोली, क्योंकि तुम फायर अंधाधुंध करने वाले हो हिप फायर में, क्योंकि तुम्हारी गोलियां कम कनेक्ट होती है। तो ऐसे में अगर तुम्हारे पास ज़्यादा गोलियां रहेंगी ना तुम्हारे लिए वो ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। पीपी बाइजन की बात करें तो 53 बुलेट्स इसमें टोटल तुम्हें मिलती है, प्लस तुम्हें कोई भी एक्सटेंडेड नहीं लगाना है। गाइस गन उठाओ, 53 गोलियों का मजा लो। तो ऐसे में ना काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ये गन रहती है। अगर तुमने 20 गोलियां वेस्ट भी कर दी ना, तुम्हारा एम ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी तुम्हारे पास है ना 33 जो बुलेट्स है ना वो बची रहेंगी, तो भाई उनसे तो तुम एक आध गोली कनेक्ट कर ही दोगे बंदे के हेड पे और वो नॉक कर पाओगे तुम बंदे को। तो गाइस अगर बात करें हमारी फोर्थ नंबर वाली गन को, तो ये गन है ना भाई इतनी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल है ना, इसको अगर किसी ने मास्टर कर लिया ना गाइस तो close range में उस पर बंदा है ना घुसने से पहले 10 बार सोचेगा कि इसके पास यार ये गन है, मैं नहीं जाने वाला इसके पास। तो गाइस देखो अभी बात करने वाले हम डीबीएस शॉटगन के बारे में। अब ये गन है ना भाई बहुत ज़्यादा अंडररेटेड है, लेकिन कॉन्ट्रोवर्शियल मैंने इसलिए बोला क्योंकि है ना इसको चलाना ना थोड़ा सा मुश्किल होता है, कभी काम करती है कभी काम नहीं करती है, तो इतना ज़्यादा भरोसा ना इस गन पे नहीं कर सकते। अब देखो गन तो बढ़िया है, लेकिन यहाँ पे जो सबसे बढ़िया चीज़ हमें चाहिए रहती है ना हमारे अंदर, वो रहता है हमारा एम। अगर एम तुम्हारा अच्छा है ना गाइस, तुम एक गोली रख लेते हो अगर एनिमी के ऊपर, तो गाइस तुम ये गन को यूज कर सकते हो। अब Mew2 players है ना गाइस, वो इस गन को बेझिझक यूज कर सकते हैं, क्योंकि देखो Mew2 and DBS close range में ना बहुत ज्यादा सिमिलर गन्स हो जाती है। और अगर तुम Mew2 ज्यादा चलाते हो टीडीएम में, तुम बढ़िया से कनेक्ट कर लेते हो, तो भाई देखो तुम शॉर्ट गन भी है ना बहुत अच्छी चला पाओगे। ये मैंने खुद ने ऑब्जर्व किया है, क्योंकि Mew2 में क्या होता है ना, पहली जो गोली होती है ना वो ही तुम्हें कनेक्ट करनी है एनिमी को, और शॉर्ट गन में भी यही होता है, क्योंकि तुम्हें रीलोड का ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा या फिर तुम्हारी गन ऑटो भी नहीं चलने वाली, एक टाइम पे तुम एक ही शॉट मार सकते हो। दोनों गन्स में सिमिलैरिटी ये है।
तो अगर तुम Mew2 बहुत अच्छी चला लेते हो तो तुम्हारा एम भी है ना उस हिसाब से ट्रेंड होगा, तो तुम DBS है ना close range में काफ़ी ज़्यादा अच्छे से चला पाओगे। एंड अगर तुम TPP ज़्यादा लेके खेलते हो, कवर में ज़्यादा खेलते हो या फिर एक जगह पे वेट करते हो बंदों का, तब भी DBS है ना काफ़ी ज़्यादा काम की गन रहती है। अगर तुम पे एनिमीज रश कर रहे हो और तुम TPP लेके बैठे हुए हो ना, तो भाई तुम DBS से है ना पक्का भाई दो तीन बंदे तो फिनिश डालने वाले हो। और ऊपर से मैंने जैसा कि बताया भाई एनिमीज है ना पुश ही नहीं करते। पहली बात तो ये गन अगर उन्हें पता चलता है कि एनिमी के पास है तो वो डर डर के पुश करते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा फायदे इस गन के अगर तुम इसे मास्टर कर लेते हो। तो गाइस अगर बात करें हमारी थर्ड गन की तो ये रहने वाली है बैरल। अब बैरल है ना ऐसी गन है ना गाइस, ये चल जाती है तो चली जाती है, नहीं चलती है ना भाई तो तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे इस गन से। लेकिन जब चलती है ना गाइस तो तुम बंदे ऐसे मारोगे ना बंदों को पता नहीं चलेगा इसीलिए कब डैमेज हुआ है उन्हें, कब मर गए वो। तो काफ़ी ज़्यादा ओवर पावर्ड गन है। अब ऐसा मैं इसलिए क्यों बोल रहा था कि कभी चलती है कभी नहीं चलती है, क्योंकि गाइस देखो पर्सनली अगर मेरी बात करें ना तो मुझे ना इतनी ज़्यादा ऑप्टिमाइज ये गन फील नहीं होती है, क्योंकि कभी कभी क्या होता है ना मैं एकदम एम को एनिमी के ऊपर भी रखूंगा ना तो भी भाई इसकी गोली है ना भाई हेड को कनेक्ट नहीं होती है, बॉडी कनेक्ट हो जाता है, बॉडी भी बहुत कम कनेक्ट होते हैं। तो इतना ज़्यादा है ना ऑप्टिमाइज फील ये गन नहीं होती है, स्पेशली हिप फायर की मैं बात कर रहा हूँ। देखो एडीएस में तुम चलाओगे ना भाई तो रेड डॉट के साथ क्या मक्खन चलती है, तुम बंदी ईजिली नॉक कर दोगे। लेकिन बात करें हिप फायर की तो वहाँ पे कभी कनेक्ट होती है कभी कनेक्ट नहीं होती है। तो इस पर अगर तुम लेजर ग्रिप जैसी ग्रिप लगा के चलाओगे ना तो कभी कभी है ना बढ़िया काम कर जाती है। बाकी डैमेज वगैरह है ना भाई इस गन का काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, उसी की वजह से भाई इसको थोड़ी सी रिस्पेक्ट हमें देनी पड़ती है। गाइस अभी बात कर लेते हैं AKM की, क्योंकि AKM का तुम्हें पता होगा मुझे कितनी ज़्यादा पसंद है और मैंने काफ़ी वीडियोस में तुम्हें बोला है कि भाई मेरी तो close range में फेवरेट गन है AKM, इससे ऊपर मुझे कोई भी गन नहीं लगती है। देखो गाइस मैं तुम्हें टिप्स एंड ट्रिक्स देता हूँ, तो मैं एम वेम की ड्रिल्स करना सिखाता हूँ। तो सिंपल सी बात है, मेरा एम ठीक ठाक है, मैं बंदे काफ़ी ठीक ठाक मार लेता हूँ close range में। तो मुझे क्या चाहिए रहता है, ऐसी गन जिसका डैमेज है ना बहुत ज़्यादा हो, तो बढ़िया डैमेज वाली गन मुझे चाहिए रहती है। तो MG3 हो गई हमारी, ग्रोजा हो गई, और अगर नॉन ड्रॉप वेपन्स की बात करें तो वहाँ पे आती है AKM। तो इसीलिए ना AKM मुझे ज़्यादा पसंद थी क्योंकि एम मेरा ठीक ठाक है, तो मुझे ऐसी गन चाहिए जिसका डैमेज है ना बहुत ज़्यादा हो, तो close range में तबाही मचा दूँ एकदम। तो इसीलिए ना मुझे AKM बहुत ज़्यादा पसंद थी क्योंकि इसका जो डैमेज है ना भाई वो बहुत बढ़िया कर दिया है अभी रिसेंट अपडेट में। और अगर हम PUBG mobile खेल रहे होते या फिर वो वाले अपडेट्स हम इंजॉय कर रहे होते तो और भी बढ़िया बढ़िया गन्स थी, लेकिन फिलहाल के लिए AKM है ना नॉन ड्रॉप वेपन्स में से काफ़ी ज़्यादा ओवर पावर्ड गन है। तो इसीलिए ना मुझे ये गन काफ़ी ज़्यादा पसंद थी और अभी भी पसंद है, ऐसा कोई दिक्कत वाली इस गन में बात है नहीं। क्योंकि अगर तुम बंदे के पैर पे भी मारते हो ना, लिटरली उसके पैर पे तुम गोली मारोगे तो भी बढ़िया डैमेज करती है ये गन। क्योंकि अदर गन्स की अगर बात करें तो हेड पे ज़्यादा डैमेज रहता है उनका, लेकिन इसका है ना भाई पैर वगैरह पे भी काफ़ी बढ़िया डैमेज रहता है। अगर तो तुम्हारा एम बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, तुम स्क्वाड्स में बस रश कर करके खेलते हो, चार बंदों में एक साथ घुस रहे हो, तो भाई AKM तुम्हारे लिए बेस्ट गन रहने वाली है। क्योंकि तुम जितनी भी गोली चलाओगे ना, अगर तुम कनेक्ट कर पाते हो तो बंदा भाई उसमें पक्का नॉक होने ही वाला है। इसका हेड का डैमेज एक तो बहुत ज़्यादा है, तो डैमेज है ना इस गन की फर्स्ट ऐसी चीज़ हो जाती है जो उसको बहुत तगड़ी चीज़ बनाती है। तो ये गन तुम यूज़ ईजिली कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं इस गन में।
अब गाइस तुम्हें पता ही है सबको कि फर्स्ट नंबर पे कौन सी गन रहने वाली है। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं यूएमपी की। अब देखो यूएमपी ना मुझे पहले से पता है कि बहुत अच्छी गन है, मैंने पहले वाली काफ़ी वीडियोस में बता भी रखा है कि कितनी ज़्यादा ओवर पावर्ड गन है। एक टाइम को मेरी फेवरेट गन भी थी, लेकिन फिर बीच में ना मैंने ए का जैसे अपडेट आया ना, मैं बताया कि तुम्हें अभी रिसेंट अपडेट में बहुत अच्छी कर दी उस गन को, तो उसके बाद से ना मैं ए ज़्यादा यूज़ करने लग गया था। यूएमपी है ना मैंने छोड़ दी थी चलानी बेसिकली। लेकिन गाइस अभी रिसेंटली है ना मैंने वापस इस गन को शुरू किया है चलाना, और इस वीडियो में तुम्हें काफ़ी बार मैं यूएमपी चलाते हुए दिखा भी होऊंगा। और इनफैक्ट मैं टीडीएम में भी है ना अभी यूएमपी ज़्यादा यूज़ करने लग चुका हूँ, क्योंकि एम फोर है ना close range में मैं इतनी ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ। तो जो जो गन्स है ना मैं close range में यूज़ करता हूँ ना क्लासिक में, जैसे ए के हो गई, यूएमपी हो गई, तो वो है ना आजकल मैं टीडीएम में लगा के खेलता हूँ मस्त। तो वहाँ पर मुझे पता चला कि यूएमपी की जो स्टेबिलिटी है ना वो इसका सबसे बड़ा पॉइंट बन जाता है। लाइक तुम अगर क्राउच करके भाई दूर तक भी बंदा मार रहे हो ना तो भी तुम भाई इजीली है ना बिना एडीएस खोले बंदा नॉक कर दोगे, इतनी ज़्यादा ये स्टेबल गन रहती है। एंड काफ़ी लोग है ना इसको सप्रेसर के साथ चलाना पसंद करते हैं, लेकिन मैंने बिना सप्रेसर इसको यूज़ किया और भाई काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है इस गन के साथ खेलने में। अब अगेन गाइस देखो डैमेज वगैरह, इसकी कैपेसिटी वगैरह काफ़ी ठीक ठाक है, इतनी ज़्यादा कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है, लेकिन जिसकी स्टेबिलिटी है ना भाई वो इसको सबसे बढ़िया गन बना देती है हिप फायर के लिए, क्योंकि जैसे तुम हिप फायर मारोगे ना तुम्हारा एम है ना भाई एकदम चिपकने वाला है बंदी को। एंड मुझे नहीं पता भाई इस गन में ऐसा क्या कर रखा है कि इसका एम असिस्ट इतना ज़्यादा मुझे है ना फील होता है। लाइक मैंने एम असिस्ट ऑफ पे खेल रहा हूँ अभी मैं, फिर भी है ना इसकी गोली है ना भाई कहीं ना कहीं से चिपक ही जाती है। गाइस एग्जाम्पल के लिए ये वाली क्लिप देख लो भाई, मतलब एकदम मैं हवा में था और मेरा एम असिस्ट भी ऑफ था, लेकिन फिर भी भाई हेड पकड़ी इस गन ने एकदम जाके। तो भाई एम असिस्ट है ना इसका बहुत बढ़िया फील होता है। तुम अगर एम असिस्ट ऑफ पे भी खेल रहे हो ना तो तुम्हें लगेगा नहीं कि तुम एम असिस्ट ऑफ पे खेल रहे हो, इतना ज़्यादा बढ़िया ये गन चिपकती है बंदों से। तो गाइस यूएमपी गैंग यार प्रेजेंट लगा देना अपनी कमेंट सेक्शन में, जिस जिसको भी यूएमपी पसंद है ना वो मुझे कमेंट्स में बताना कि तुम्हें बेसिकली यूएमपी क्यों पसंद है, या फिर तुम्हें कोई और गन पसंद है इस वाली लिस्ट में से, या फिर कोई और गन तुम्हें इस लिस्ट में से बाहर से पसंद आती है, लाइक जो भी मैंने इंक्लूड नहीं करी होगी यहाँ पे, तो तुम वो भी बता सकते हो। तो यहीं तक थी आज की हमारी वीडियो, अगर तुम्हें पसंद आई तो लाइक कर देना। एट के लाइक्स का टारगेट था, आई तुम करवा दोगे इजीली। मिलते हैं इस वीडियो में, तब तक के लिए good bye, love you guys, keep grinding.